सभी को नमस्कार जी सभीवेद और हम यह जंगल में आये हैं नेताम टोलक के जंगल में और यह घुमते घुमते हमें यह कल्हारी यगनी सिखा का पौधा प्राप्त हुआ है हमें और यह पौधा चौसर दिव्यम अवसधी में से एक माना गया है हम इसका एक ज्यादा परियोग ना बता कर छोटा सा परियोग बताते हैं जैसे किसी भाई बहन कहीं घुमते हुए यदि लोहे का कील गर जाए उसके पैड में या काटे चुप जाए उनके पैड में जो नहीं निकल पा रहा ह तो इसके कंद को वहाँ पर हलका से छेट करके मतलब हलका सा वहाँ पर जगा बना कर यदि इसके कंद को वहाँ पर लेप कर दिया जाए तो किल जो खिला है वो आटोमेटिक फेक देते हैं और कभी भी वहाँ पर इंफेक्शन नहीं होगा लोहे से जो गल गलता है पैरवर ए जो एक कुछ इंफेक्षन ही होगा ऐसा दिभ्याव सधी है ऑर टे क्रवा ओर जैसे कि कहीं पर बावा सीर हो गया तो मस रशल बन जाता है और भगणदर जो होता है उसके कुले के अंदर अंदर गुदा मार्ग में और घा कंद को बन जाते हैं तो इसके कंद को हम यदि लेफ लगाते हैं इस गुदाद्वार में तो भगंदर का रोगी भी ठीक हो जाते हैं बावस्तिर का रोग भी ठीक हो जाते हैं और यह बाहरी प्रयोग है अंदुरुनी प्रयोग के लिए इसे सोधन किया जाता है और अंदुरुनी प्रयोग इसे कभी नहीं करना बस राम न